ठीक है। अब ये है साहसी, ठीक है, और साहसी जो वर्ड है इसका अगर हम synonyms देखें तो है करेज, ठीक है, है बोल्ड, ठीक है, है डेयरिंग, ठीक है, इंटरप्रेट, ठीक है, एडवेंचरस, डैशिंग, हीरोइक, कॉन्फिडेंट, ठीक है। तो ये जो वर्ड है ना, ये ऑडेशियस के क्या हैं, synonyms हैं। ऑडेशियस मतलब होता क्या है, साहसी होता है, ठीक है। और साहसी का क्या हो गया आपका, करेज, करेज, बोल्ड, डेयरिंग, ठीक है, inter intrepid, adventurous, dashing, heroic, confident, ठीक है। तो ये कुछ वर्ड इसके क्या हैं, synonyms हैं। और इसका मैं कुछ अगर आपको इसी तरह से antonyms भी बताऊं, आप लोग सभी लोग नोट कर लीजिएगा। टिमिड इसका antonyms है, पोलाइट इसका antonyms है, किसका, ऑडेशियस का। ऑडेशियस मतलब होता है साहसी, और टिमिड मतलब होता है डरपोक, पोलाइट मतलब होता है हम्बल टाइप का जो व्यक्ति नहीं होता, पोलाइटनेस मतलब एकदम शांत साधारण, हम्बल, ठीक है, मॉडेस्ट और साई, ठीक है। तो ऐसे जो वर्ड ये आपके क्या जो साइड में लिखे हुए हैं वो antonyms हैं, और जो यहाँ पे लिखे हुए हैं वो क्या हैं आपके synonyms हैं, किसके, ऑडेशियस के, ठीक है। और इसकी जो पीडीएफ है मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर करा दी है, जो भी लोग कोर्स ले चुके हैं ऑलरेडी तो वो लोग पढ़ रहे होंगे वहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। इसी तरह से मैं आपको पूरी क्लास आगे पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो जो जिसका भी कमेंट होगा ना वो कर दीजिएगा बीच में, फिर मैं आपको आंसर देता रहूँगा, ठीक है। तो चलिए, हमारा जो फर्स्ट वर्ड था वो था क्या, ऑडेशियस। अब हमारा जो सेकेंड वर्ड है वो है क्राफ्टी, ठीक है। तो क्राफ्टी को आज हम पढ़ेंगे, क्राफ्टी क्या है, ठीक है। क्राफ्टी मतलब होता है चालाक, क्राफ्टी मतलब क्या होता है, चालाक, ठीक है। अब इसका अगर हमें देखना क्या है, synonyms देखना है, ठीक है। तो synonyms क्या होगा, तो कनिंग, ठीक है। synonyms क्या हुआ, कनिंग, ठीक है, sly, artful, tricky, dishonest, deceitful और शार्प, ठीक है। तो ये जो वर्ड हुए ये क्या हुए, क्राफ्टी के synonyms हुए, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, क्राफ्टी का synonyms क्या क्या होगा, वो होगा आपका cunning, sly, artful, tricky, dishonest, deceitful और शार्प। मतलब आपसे पूछे अगर क्राफ्टी का हमको synonyms बताओ, ठीक है, तो synonyms में आपको ये वर्ड रखने हैं, ठीक है। इनमें से एक ऑप्शन आपका वहां पे होगा और बाकी के नहीं होंगे, ठीक है। और अगर आपका मान लीजिए क्या पूछ लेता है, antonyms, ठीक है, तो antonyms के लिए फिर आपको क्या करना पड़ेगा, antonyms के लिए आपको मिलेगा क्या, आपको वहाँ पे एक और वर्ड मैंने दे के रखे हैं, वो वर्ड्स क्या हैं, जैसे कि ऑनेस्ट, चालाक का क्या होगा, ऑनेस्ट होगा, ठीक है, नेव, आर्टलेस, ठीक है, इनोसेंट। तो ये जो वर्ड हैं ये क्या हैं आपके, ये आपके वर्ड हैं चालाक, इसके क्राफ्टी के synonyms, ठीक है। तो आप लोग को बातें समझ में आ रही हैं, जो मैं कह रहा हूँ वो चीज़ आप लोग को समझ में आ रही है।
ठीक है। आगे चलते हैं और भी देखते हैं, हमारे पास बहुत सारे वर्ड हैं। और ये मैं आपको बता दूं, ये कोई वर्ड मैंने अपने से नहीं बनाए हैं, ये सभी वर्ड आपके एग्जाम पे पूछे गए क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जो किसमें पूछे गए, व्यापम, एसएससी, रेलवे, इन जैसे एग्जामों पे, जैसे डिफेंस के पेपर में, तो ये क्वेश्चन आए हुए हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, जितनी भी इसकी क्लास होंगी अगर आपने अटेंड कर ली, इतने वर्ड आपने याद कर लिए, वन थाउजेंड प्लस वर्ड मैं आपको बताऊँगा, अगर आपने इतने पढ़ लिए तो आपको ना कभी भी दोबारा किसी और सब, अ, synonyms antonyms याद करने की जरूरत नहीं है, बस इतना पढ़ लीजिए, ठीक है। जैसे मैंने लिखा अवरेंट, अवरेंट मतलब होता है पथ पथभ्रष्ट, ठीक है। अवरेंट मतलब क्या होता है, पथभ्रष्ट। पथभ्रष्ट मतलब जो अपने मार्ग से क्या हो जाता है, अ, चला जाता है, इधर उधर हो जाता है, ठीक है, तो उसे पथभ्रष्ट कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको देता हूँ इसके synonyms क्या हैं, तो जैसे कैप्री, अ, कैप्री, कैप्रिसियस, ठीक है, पेक्युलियर, ठीक है, क्वीर, ठीक है, एबनॉर्मल, डिफरेंट और वियर्ड, ठीक है। इन सभी का मतलब क्या होता है, पथभ्रष्ट, अजीब, ठीक है, एबनॉर्मल मतलब जो नॉर्मल ना हो, ठीक है, डिफरेंट अलग प्रकार का, वियर्ड, ठीक है। तो ये सब जो वर्ड है ना, ये क्या है, एवरेंट। एवरेंट जो इतना बार पूछा गया शब्द है उसका synonyms है, ठीक है। कौन, ये वाले। अब इसका मैंने आप लोग को antonyms भी लिख के दे दिया यहीं पे। अगर antonyms नहीं देंगे तो फिर क्या हो जाएगा, आप लोग को अलग से फिर से लिख के याद करना पड़ेगा। तो synonyms antonyms ऐसे ही आप लोग भी नोट्स अपनी बनाइए, एक तरफ एक वर्ड लिखिए एवरेंट जो बार बार पूछा जाता है, ठीक है, उसका synonyms लिखिए, और उसका अगर antonyms पूछ लेता है तो उसका antonyms भी आप लोग लिख के रखिए, ठीक है। जैसे मैंने लिखा अवरेंट का अगर लिखें तो नॉर्मल होगा, ठीक है, ऑर्डिनरी होगा, ठीक है, और आपका टिपिकल होगा, ठीक है, फैमिलियर होगा। तो ये जो वर्ड हैं, ये वर्ड हैं आपके antonyms, ठीक है। तो synonyms antonyms एक ही क्लास में आपको इस तरह से मैं आपको कवर कराऊंगा, ठीक है। तो आप लोग को चीज़ें समझ में आ रही होंगी, और अगर कोई दिक्कत है तो प-, फटाफट आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं देवियों सज्जनों। अवरेंट हो गया। अब हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है इंसोलेंट है, ठीक है। तो इंसोलेंट को देखते हैं इसमें क्या क्या है। तो इंसोलेंट मतलब होता है आपका दिवालिया। इंसोलेंट, इंसोल, इंसॉल्वेंट मतलब क्या होता है, दिवालिया, ठीक है। दिवालिया कैसे हुआ, तो दिवालिया मतलब ऐसा कि जिसके पास एक भी रुपए ना हो, ठीक है, एकदम से वो क्या हो चुका हो, उसका पैसा पूरा खत्म हो चुका हो, जैसे कि उसको बोल सकते हो आप बैंकक्रफ्ट, ठीक है। तो बैंकक्रफ्ट हो गया, रुइंड बर्बाद, ठीक है, वाइप्ड आउट मतलब एकदम से खत्म, अनेबल टू पे मतलब जो कर्जा अब दे नहीं सकता, वंस डेप्थ जिसके पास कर्जदार हो जो, तो ये सब वर्ड्स जो हैं ये इंसॉल्वेंट के क्या हैं, synonyms हैं, ठीक है। और ये बहुत बार पूछे गए हैं, कौन, इंसॉल्वेंट। अब इसका मैं आपको बताता हूँ क्या, आ, न, antonyms, ठीक है। तो एक ही साथ antonyms भी याद करते चलिए। सॉल्वेंट हो गया, वेल्दी हो गया, कंफर्टेबल हो गया, प्रॉस्परस हो गया, तो ये जो वर्ड हैं ये इसके क्या हैं, antonyms हैं। अब देखिए antonyms कैसे समझ में आएगा। दिवालिया, इंसॉल्वेंट मतलब क्या हुआ इसका, इंसॉल्वेंट का सॉल्वेंट कर दीजिए, पहला तो ये ऐसे याद कर लीजिए antonyms, ठीक है। वेल्दी मतलब क्या होता है, अमीर होता है। कंफर्टेबल मतलब जो आराम से रहे, और जो कर्जा लेके रहेगा वो आराम से कभी रह पाएगा, नहीं रह पाएगा ना, ठीक है, अनकंफर्टेबल रहेगा वो। और इंसॉल्वेंट का दिवालिया, और इसका ही होगा प्रॉस्परस, ठीक है। प्रॉस्परस जो वर्ड है इसका मतलब होता है अच्छे से मतलब, अ, धन्य धान्य होना, ठीक है। तो वो भी क्या है आपका, अ, antonyms है इंसॉल्वेंट का, ठीक है। तो आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, और ये सभी क्वेश्चन बार-बार पूछे गए, आप, आपको जानते ही होंगे ये सबमिट वर्ड है, सबमिट, और सबमिट कितना पूछा जाता है आप लोग को तो पता ही है, ठीक है। सो आगे चलते हैं। सबमिट, सबमिट मतलब होता है शिखर, ठीक है। सबमिट मतलब क्या, सम, सबमिट नहीं है, समिट, समिट मतलब क्या होता है, शिखर, ठीक है। तो शिखर का क्या हुआ, जैसे कि पीक, ठीक है, पीक मतलब होता है चोटी, पिनाकल मतलब अगेन चोटी, टॉप मतलब सबसे ऊंचा पार्ट, ठीक है, अपेक्स, क्रेस्ट, वर्टेक्स। तो ये जो जितने भी वर्ड हैं ये समिट के क्या हैं, अ, synonyms हैं, ठीक है। तो आप लोग को ये चीज़ समझ में आ रही होगी। और अगर मैं antonyms की बात करूं तो अगर शिखर है तो उसका क्या होगा, सबसे नीचे वाला पार्ट बॉटम, ठीक है, उसका क्या हो जाएगा, बेस, ठीक है, सबसे नीचे वाला पार्ट, और क्या हो जाएगा, नादिर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखनी है, और उम्मीद कर रहा हूँ आप लोग को समझ में आ रही होगी। और मेरी वॉल्यूम आप लोग के तक क्लियर पहुंच रही है ना, तो एक बार कमेंट करके बताइए नेहा जी कि वॉल्यूम क्लियर है कि नहीं, मेरी सही से वॉल्यूम आ रही है आप लोगों को? चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। समिट के बाद अब लोग हम लोग जो पढ़ने वाले वर्ड हैं वो है ब्रिटल। ब्रिटल मतलब क्या होता है, मैं चलिए समझाता हूं आपको। ब्रिटल मतलब होता है नाजुक। नाजुक मतलब जो आसानी से मुड़ जाए, ठीक है, आसानी से टूट जाए, उसको बोलते हैं क्या, अ, नाजुक, ठीक है। तो आप लोग समझ गए ब्रिटल मतलब क्या होता है, नाजुक। ये भी सब बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। अब इसका शब्द क्या है, इसका मैं आप लोग को बता देता हूँ। इसका जो synonyms है वो है आपका फ्रेजाइल, ठीक है, वो क्या है, फ्रेजाइल, ठीक है, फ्रेजिल या फ्रेल, ठीक है, ब्रेकेबल, ठीक है, ब्रेकेबल मतलब जो टूट जाए आसान से, ठीक है, फ्रेंजिबल नाजुक, अगेन कोमल, डेलिकेट, ठीक है, क्रिप्स चिस्पी, ठीक है। तो ये जो वर्ड होते हैं ये सब ब्रिटल के क्या हैं, synonyms हैं। जब क्वेश्चन आएगा ना कि ब्रिटल का synonyms बताइए, तो यही सब वर्ड आपको वहां पे उनमें से एक दिया होगा, जितना आपने यहाँ पे लिखे हुए वर्ड है ना उनमें से एक शब्द दिया होगा और आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग मेरी बात समझ रहे होंगे। और अगर मैं इसका antonyms पूछ लेता हूँ, ऐसा ब्रिटल का antonyms बताइए, तो भैया इसका जस्ट उल्टा कर दीजिए, जैसे कि टफ, टफ मतलब क्या, जो आसानी से ना सॉल्व हो पाए, ठीक है। स्ट्रॉन्ग मजबूत, ये आसानी से टूट जा रहा था, ये आसानी से नहीं टूटेगा, स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। अनब्रेकेबल, जो टूटी ना पाए, ठीक है। और एंड्यूरिंग, ड्यूरिंग मतलब जो कुछ चल, चल जाए, एंड्यूरिंग मतलब जो आस, मतलब जो चल जाए, है ना। तो ये जो वर्ड है ये है ब्रिटल। ब्रिटल का मैंने आपको बताया synonyms और antonyms, ठीक है। तो क्लियरली बात समझ में आ रही है आप सभी को, ठीक है। आगे चलते हैं। मेरी मेरी वॉइस तो क्लियर है ना आप लोग तक? वॉइस इज क्लियर और नॉट, बताइएगा। एक्चुअली अगर आप हमारे REWA INSTITUTE ऐप से जुड़ना चाहते हैं या आप REWA INSTITUTE से जुड़ना चाहते हैं या English Grammar की notes and practice set purchase करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे संपर्क संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू, ठीक है। और हमारा REWA INSTITUTE का ऐप आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूंगा तो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं आगे और हम लोग और कुछ क्वेश्चन देखते हैं इंपॉर्टेंट, ठीक है। एक्चुअली जो मेन पीडीएफ थी वो ओपन नहीं हो रही थी, इसलिए मुझे आपको फ़ोटो से पढ़ाना पड़ा, ठीक है। जो मेरे नोट्स थे उनसे मैं मुझे पढ़ाना पड़ रहा है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट जो हमारा रूल है वो है ब्रूटल। ब्रूटल मतलब होता है असभ्य। असभ्य मतलब समझते हैं आप लोग, मतलब जिसके अंदर सभ्यता नाम की चीज ना हो उसे बोलते हैं ब्रूटल। अब ये ब्रूटल जो है इसका जो शब्द है वो क्या है, क्रूल। क्रूल मतलब क्या होता है, क्रूल मतलब होता है निर्दयी, ठीक है। क्या होता है मर्सीलेस। मर्सीलेस मतलब क्या होता है, निर्दयी, इसका भी नाम, ठीक है, जिसके अंदर मतलब भावना ना हो, ठीक है। सेवेज, सेवेज मतलब जंगली, ठीक है, जंगली, जंगली समझते हैं ना, जैसे टाइगर होता है ना जंगली, वो नहीं समझता कि ये इसको मैं खा लूंगा तो इसकी मृत्यु हो जाएगी, ये क्या, वो मार देता है, ठीक है, वैसे सेवेज। बर्बरिक अगेन असभ्य, ठीक है। विक्ड, ठीक है, मर्डरस, ठीक है। तो ये जो वर्ड है ना ये ब्रूटल के क्या हैं, ये ब्रूटल के क्लास नहीं चल रही है क्या? पूनम चेक करो, क्लास नहीं चल रही है क्या? स्टे, स्टेटस पे लिंक है,
चल तो रही है।
खुल रही है, ओपन हो रही है
हम्म, खत्म है अभी तो।
क्या? खत्म है क्या?
हम्म, रुक जाइए बताती हूँ।
अभी रुकी है ना, रुकना दो मिनट में चालू करता हूँ, ठीक है। सो, आगे चलते हैं और ब्रूटल की बात करते हैं। ब्रूटल का मैंने आपको synonyms बता दिया, आप देखिए antonyms इसका। तो antonyms में क्या है, जेंटल है, है ना, रिपो रिपोजफुल है, ह्यूमन है, टेम्परेट है, इंड्योरेबल है, ठीक है। तो ये कुछ वर्ड हैं जो आप लोगों को ध्यान रखने हैं, ठीक है। तो आप लोग को चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ऐसा मैं प्रयास कर रहा हूँ, ऐसा उम्मीद करके मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट, ब्रूटल हो गया। उसके बाद देखिए वेरन। तो वेरन क्या है, वेरन में क्या है, मैं आपको कुछ शब्द बताता हूँ। वेरन मतलब होता है बंजर। बैरन मतलब क्या होता है, बंजर। अब बंजर मतलब क्या होता है, जिसमें कुछ चीज़ उग ना पाए, ठीक है, या उसमें कुछ चीज़ें हो ना पाए, उसको क्या बोलते हैं, बंजर, है ना। चलिए ठीक है, तो बंजर मतलब होता है जो, जो मतलब भूमि ऐसी जिस पे कुछ हो ना, जैसे कि फ्रूटलेस, जैसे कि अनप्रोडक्टिव, ठीक है, जैसे कि स्टेरिल, स्टेरिल, ठीक है, जैसे कि इनफर्टाइल, इनफर्टाइल मतलब समझते हैं अनुपजाऊ, तो ये सब वर्ड हैं। अनफ्रूटफुल, ठीक है, एरिड, डेजर्ट, बेसलेस, ठीक है, रिकॉर्ड हो रहा है तो फिर रिकॉर्डेड दे दूंगा, ऐसा कर दूंगा। तो वेरन मतलब होता है बंजर, और बंजर का क्या हो जाएगा, ये कुछ वर्ड हैं बंजर के जो synonyms हैं। और फिर आप लोग को मैं बता दूं productive, fertile, dam, bed, cultivate, और आपका क्या हो जाएगा, मॉइस्ट, डेवलपिंग, ऐसे जो वर्ड हैं वो बैरन के क्या हो जाएंगे, synonyms हो जाएंगे, ठीक है, तो antonyms हो जाएंगे। तो ये कुछ synonyms मैंने आपको बता दिए बैरन के, बैरन मतलब बंजर, और ये मैंने कुछ आपको क्या बता दिया इसके, आ, आ, बंजर का मैंने आपको बता दिया इसका antonyms, ठीक है। तो synonyms एंटोनिम एक साथ कैसे पढ़ना है वो मैंने आपको तरीका बताया, ठीक है। चलिए समझिएगा, अभी मैंने आप लोग को एक चीज़ बताई, ये मैंने कुछ वर्ड बताए हैं, इसी तरह मैं पूरी क्लास आप लोग को पढ़ाऊंगा, हर सैटरडे को पढ़ाऊंगा। अभी कुछ टेक्निकल इशू आ रहा है, कपिल मिश्रा जो है हमारे स्टूडेंट्स वो मैसेज कर रहे हैं कि सर क्लास नहीं चल पा रही, तो इसको मैं रिकॉर्डेड अवेलेबल करा रहा हूँ आप लोग को यूट्यूब पे, ठीक है, फटाफट। और उसके बाद अब हर सैटरडे को आपको मैं लगभग हंड्रेड क्वेश्चंस प्लस कराऊंगा और उनको आपको लर्न करना होगा। और ये मैं आपको बता दूँ, अगर आपने ट्रस्ट किया तो आपको हंड्रेड परसेंट, अगर आपने मेरी क्लास इसे डाउन पूरी देख ली तो निश्चित तौर पे कोई भी क्वेश्चन नहीं बचेगा। और हर एग्जाम का आप खुद ही बोलोगे ना सर ये क्वेश्चन मेरे उस एग्जाम में आया था, ये क्वेश्चन मेरे उस एग्जाम पे आएगा आया था, तो मैं आपको पूरा एग्जाम ओरिएंटेड फैक्ट पूरे चीज़ मैं आप लोग को बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए ये क्लास आपको अवेलेबल करा देता हूँ मैं कहाँ पर, आपके यूट्यूब पे रिकॉर्डेड, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट्स, मिलते हैं आपके नेक्स्ट क्लास में। Thank you for watching dear students, thank you.